हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Durgesh Chaudhary is here. और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अपनी जॉब के बारे में, यहाँ के work nature के बारे में, यहाँ पे क्या-क्या काम होता है ये, और जॉब की टाइमिंग्स क्या-क्या रहती हैं ये, और इसके अलावा यहाँ पे डे नाइट का क्या शेड्यूल रहता है ड्यूटी का, वो सब बताऊँगा। तो इस वीडियो में मैं आपकी जॉब का पूरा रिव्यू दूंगा, इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं बचेगा। तो जो भी कैंडिडेट्स एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या जो एसएससी में सिलेक्शन ले चुके हैं, ज्वाइनिंग का वेट कर रहे हैं, तो वो इस वीडियो को पूरा देखें, इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं बचेगा। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा जॉब के benefit कि क्यों आपको ये जॉब चूज करनी चाहिए। ठीक है, तो भाई स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने पहली वीडियो में बता चुका हूं कि मैं SSC chsl 2017 के थ्रू मैं एयर मेल Sorting डिवीजन में मैं मुंबई में मैं जॉब कर रहा हूं। और किसी ने अगर वो लास्ट वीडियो नहीं देखी हो तो जाके एक बार देख लो, मैंने उसमें पूरा अपना ब्रीफ इंट्रो दिया है। ठीक है, तो गाइस अपना office जो है एयर मेल Sorting डिवीजन, ये मुंबई में एयरपोर्ट के पास में लोकेटेड है, विले पार्ले में। एक बात मैं आपको बता दूं कि बहुत से लोग जो है, जिनको नॉलेज कम होती है थोड़ा सा, वो एयर मेल नाम सुनते ही रैंडमली पूछ बैठते हैं कि अरे आपको फ़्लाइट में डिस्काउंट मिलता है क्या ट्रैवलिंग पे। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं होता है, तो इन सब अफवाहों से दूर रहें। ठीक है, अपना ये air mail Sorting division actually दो तीन माले का बना हुआ है, तो इसमें बहुत सारे ऑफिसेज हैं एक पूरी बिल्डिंग में। कुछ office फर्स्ट फ्लोर पे हैं, कुछ ग्राउंड फ्लोर पे हैं, जैसे कि एन एस एच है, नेशनल सॉर्टिंग हब, जैसे कि A P S O foreign है, एयरपोर्ट Sorting office फॉरेन, जैसे कि आई बी सी है, इंटरनेशनल बिजनेस सेंटर। ऐसे कई सारे ऑफिसेज एक ही डिवीज़न में बने हुए हैं बिल्डिंग में। तो गाइस अपना ये office actually essential service में आता है, तो पूरे लॉकडाउन में यहाँ पे बराबर office हमारे ओपन रहे हैं according to government guidelines about the strength of staff, यहाँ पे बराबर वर्किंग हुआ है और रेगुलर ओपन रहे हैं। ठीक है, अब मैं बताऊंगा आपको यहाँ पे काम क्या होता है। यहाँ पे एक्चुअली मैं अगर एक सेंटेंस में बोलूँ तो handling of mails which transmits through air, जैसे कि, अ, कोई भी ऐसा मेल जो फ्लाइट के थ्रू जाने वाला हो, फॉरेन जाने वाला हो, जैसे कि इंडिया से कोई मेल, अ, जापान जाने वाला है, जर्मनी जाने वाला है, इंग्लैंड जाने वाला है, ऑस्ट्रेलिया, कहीं भी जाने वाला हो, उनकी हैंडलिंग होती है। इसके अलावा कोई फॉरेन से आने वाला मेल हो, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है, इंग्लैंड से आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, उसकी हैंडलिंग भी यहाँ पे होती है। तो इसके लिए हमारे यहाँ पे कस्टम ऑफिसर्स ही बैठते हैं, जो कि, अ, जैसे फॉरेन से आने वाले मेल है, उन पर कस्टम ड्यूटी लगाना, उन पर उन पे कस्टम के डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो जांच पड़ताल करना, ये सब वो करते हैं। और यहाँ पे इंडिया के अंदर भी अगर कोई ऐसा मेल है जो फ़्लाइट के थ्रू जाने वाला होता है, जैसे कि मुंबई से दिल्ली जाने वाला है, मुंबई से साउथ में अंडमान निकोबार या कहीं दूर जाने वाला है, तो उनकी हैंडलिंग भी यहाँ पे की जाती है। ठीक है गाइस, workload ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं है जैसा कि नाम सुन के लगता है एयर मेल Sorting डिवीजन, तो इतना कोई workload जहाँ यहाँ पे ज़्यादा नहीं है। बहुत ही रिलैक्सिंग जॉब है, कंफर्टेबल जॉब है और कोई ऐसा हेडेक वाला काम नहीं है। और जैसा कि बहुत से गवर्नमेंट ऑफिस में आजकल हो रहा है कि स्टाफ की बहुत शॉर्टेज है, तो वो शॉर्टेज यहाँ पे भी है। और यहाँ पे आउटसोर्सिंग से लोग काम करने आते हैं, जैसे कि एक शिफ्ट में मानो 20 लोगों की मैन पावर रिक्वायर्ड है, तो उसमें से 70 टू 80% लोग आउटसोर्सिंग से आते हैं।
तो उसमें एमटीएस वाला काम करने वाले वो लोग अलग होते हैं और ग्रुप सी वाला काम करने वाले वो लोग अलग होते हैं और उनकी सैलरीज भी थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होती हैं और सब लोग मिल के काम करते हैं, पूरा एक टीम वर्क की तरह होता है। और वो लोग एट आवर्स पर डे पे काम करने आते हैं, तो जितने दिन का काम उतने दिन का पैसा। और टीम वर्क की तरह काम करते हैं तो कोई किसी पे भी काम का प्रेशर नहीं आता है, कोई सिंगल पर्सन पे। टीम वर्क का यही benefit होता है, कोई प्रेशर होता है तो सब में बढ़ जाता है, तो किसी एक के ऊपर नहीं होता। और एक बार आप घर पहुंच जाते हैं तो उसके अलावा office से कोई फ़ोन नहीं आएगा आपके पास, कोई रिगार्डिंग मैसेज नहीं आएगा office के रिगार्डिंग, जब तक आप next day next day office में नहीं पहुंचेंगे। तो मतलब आप office में हैं तो office टाइम office टाइम, और घर पे हैं तो टोटल फैमिली टाइम, कोई आपको इंटरफेरेंस नहीं होगा इसमें, ठीक है। गाइज यूनिफॉर्म ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं है, एमटीएस लोगों के लिए यूनिफॉर्म रहती है खाकी, और उसके ऊपर जितने भी लोग रहते हैं एमटीएस के ऊपर उनके लिए कोई यूनिफॉर्म नहीं है। और ऐसा फॉर्मल्स का भी कोई रूल नहीं है हार्ड एंड फास्ट क्या फॉर्मल्स पहन के आओ ये सब। हम लोग सैंडल्स पहन के, टी शर्ट पहन के, जीन्स पहन के हम लोग office जाते हैं और ऐसी कोई प्रॉब्लम हमको नहीं होती है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा जॉब की टाइमिंग्स क्या क्या रहती हैं। गाइस जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया कि एक ही बिल्डिंग में कई सारे office बने हुए हैं, तो हर office का टाइमिंग अलग अलग रहता है। कुछ office ऐसे हैं जो ओनली डे में ओपन रहते हैं और कुछ office ऐसे हैं ट्वेंटी फोर आवर ओपन रहते हैं। तो दिन में ओपन रहते हैं उनकी टाइमिंग डिफरेंट होती है, जैसे कोई आठ से चार में काम करता है, कोई नौ से पाँच चलता है, कोई दस से छः में वर्किंग करता है ऐसे। और जो ट्वेंटी फोर आवर ओपन रहते हैं उनमें एक दिन में तीन शिफ्ट होती हैं। पहली शिफ्ट जो होती है वो छः बजे से दोपहर बाद दो बजे तक रहती है। जो दूसरी शिफ्ट होती है वो बारह बजे से रात को आठ बजे तक रहती है। और जो तीसरी शिफ्ट होती है वो शाम को साढ़े छः बजे से लगभग सुबह छः सात बजे तक रहती है, ठीक है। जो दिन में ड्यूटी करते हैं उनकी आठ आठ घंटे की शिफ्ट रहती है और जो नाइट में ड्यूटी करते हैं उनकी लगभग बारह घंटे की शिफ्ट एक अबाउट रहती है, ठीक है। तो गाइज़ बहुत लोग इस बात को लेकर बहुत क्यूरियस रहते हैं कि night duty का क्या शेड्यूल रहता है, सुना है बहुत रेस्ट मिलता है ये वो। तो वो मैं आपके सारे डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ night duty के रिगार्डिंग। गाइज night duty जो करता है वो एक्चुअली अल्टरनेट करता है, जैसे आज night duty करी तो कल नाइट रेस्ट करके वो परसों नाइट में आएगा, ठीक है। Night duty अल्टरनेट रहती है तो इसमें <clears throat> बहुत रेस्ट मिलता है। और जैसे कि मैं आपको बताऊँ, शाम को मानो साढ़े छः बजे से office स्टार्ट है तो दस पंद्रह ऊपर लेट सवेरे सब हो जाते हैं, थोड़ा कोई जल्दी आता है कोई लेट आता है, तो मतलब सात बजे से पहले लगभग सब लोग आ जाते हैं। उसके बाद अपनी वर्किंग स्टार्ट रहती है और सुबह तक अपना काम होता है रात भर। रात भर काम होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप फुल नाइट काम हो रहा है आपको बिल्कुल भी फुर्सत नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत आराम से काम होता है और बीच बीच में लोग रेस्ट भी करते रहते हैं, थोड़ा थोड़ा मतलब आराम से रुक रुक के काम करते रहते हैं। और सुबह जैसे ही छः बजे वाले पहली शिफ्ट वाले आते हैं तो हम लोग क्लोजिंग करके तभी चले जाते हैं। उसके बाद अपना घर चले आओ, रेस्ट करो, पूरा दिन रेस्ट करो, फिर नाइट रेस्ट करो, फिर नेक्स्ट डे आपको शाम को सात बजे तक पहुंचना है office, ठीक है। नाइट में गाइज एक महीने में आपको तेरह नाइट करनी होती है और तीस दिन की ड्यूटी में आपको तेरह नाइट करनी होती है लास्ट।
लेकिन night duty आप रेगुलर नहीं कर सकते कि आपने आज नाइट करी, कल फिर नाइट करो, ऐसे लगातार तेरह नाइट करो, बाकी के सेवनटीन डेज आप चिल करो, ऐसा आप नहीं कर सकते। अगर आपने एक night duty करी है तो नेक्स्ट नाइट आपको रेस्ट करना ही पड़ेगा। अगर आप लगातार करेंगे तो ऐसे एक स्टाफ का रोटेशन बिगड़ जाएगा, शेड्यूल ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए आप लगातार नाइट नहीं कर सकते। एक नाइट के बाद एक नेक्स्ट रेस्ट आपको रहेगा, ठीक है। तो ये रहा गाइज night duty का टाइमिंग। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें जॉब के बेनिफिट्स क्या क्या हैं। तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि एक night duty करके आपको एक नाइट रेस्ट मिलेगा। तो जो भी कैंडिडेट्स ऐसे किसी फर्दर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, <clears throat> यूपीएससी रहा, पीसीएस रहा, कोई भी अदर एग्जाम्स रहा जो उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो बराबर वो तैयारी अपनी चालू रख सकते हैं। बिल्कुल आपको पूरा टाइम मिलेगा पढ़ने का, और ऐसा आपको लगेगा ही नहीं कि आप कोई जॉब भी कर रहे हैं, ऐसा लगेगा आप कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं और आप बिल्कुल अपने स्टूडेंट फेज में ही रहेंगे, ठीक है। और कोई शादीशुदा लोग भी हैं तो वो भी अपने घर के काम कर सकते हैं, जैसे झाड़ू पोंछा करना रहा, घर में खाना बनाना रहा, बर्तन साफ, जो भी घर के काम जो मैंने एग्जाम्पल देके बताया, जो भी करते हैं वो अपना कर सकते हैं, फैमिली भी आपकी खुश रहेगी। और दूसरा benefit ये है कि अगर आप होम पोस्टेड हैं तो आप इसके साथ अपना कोई फैमिली बिजनेस भी संभाल सकते हैं। अगर आपका खुद का कोई जॉब है या शॉप है, कुछ भी है, तो आप वो भी संभाल सकते हैं इस जॉब के साथ। और आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप पकौड़े की दुकान तो खोल ही सकते हैं। जैसा कि हमारे देश में पकौड़े तलना एक बहुत अच्छा रोज़गार माना जाता है, तो आप वो भी चालू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तीसरा benefit गाइज इस जॉब का ये है कि हमारी job six day work working job है और इसमें आपको खाली एक ऑफ मिलता है संडे का, ठीक है। तो इसमें आपको संडे वाला ऑफ आप संडे को ड्यूटी करके वह बाद में कभी भी ले सकते हो। और जैसे कि मानो मैंने एक महीने में चार संडे आते हैं और मैंने पूरे महीने मैंने लगातार ड्यूटी करी, तो मैं चार संडे में महीने के लास्ट में मैं एक साथ ले सकता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि मैंने सितंबर 2020 में मैंने डिपार्टमेंट ज्वाइन किया था, उसके बाद मैंने ढाई महीने मैंने लगातार मैंने office रेगुलर किया था। और दिवाली पे जब मैं घर गया था तो मैं करीब मेरे बारह चौदह ऑफ मेरे इकट्ठे हो चुके थे, तो मैं सारे ऑफ में एक साथ लेके मैं अपने घर गया था और मेरी एक भी छुट्टी खर्च नहीं हुई थी और मैं आराम से घर भी घूम के आया था। तो उसमें ये भी आपकी छुट्टी, आपकी लीव आपकी सेव रहेंगी और बिना उसके आपका काम चलता रहेगा। क्योंकि फ्रेंड्स जो night duty कर रहा है ऑलरेडी उसको एक नाइट करने के बाद उसको इतना रेस्ट मिल रहा है कि छुट्टी लेने की क्या ही ज़रूरत है उसको, तो उसके सारे काम ऑलरेडी हो ही चुके होते हैं दिन में, तो वो छुट्टी लेगा ही नहीं। तो आप महीने के लास्ट में चारों संडे का ऑफ एक साथ ले सकते हैं, आप इसे ज़्यादा भी कलेक्ट कर सकते हैं और अपने घर घूम के आना रहा या फैमिली के साथ कहीं ट्रिप प्लान आप आराम से कर सकते हैं वो वीक ऑफ में। तो गाइज़ ये सब मेरे जॉब के बेनिफिट्स हैं जो only related to work nature. इसके अलावा कुछ और भी benefit हैं जैसे Salary से रिलेटेड हैं, प्रमोशन से रिलेटेड हैं, transfer policy से रिलेटेड हैं। तो जैसे जैसे हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे उन सब में मैं आपको बताता रहूँगा। तो गाइज़ ये रहा आज की जॉब का मेरा पूरा review, work nature से रिलेटेड क्या क्या काम होता है, कैसे होता है। इसमें अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालें या आप मेरे को मेल भी कर सकते हैं। अगर डाउट ज़्यादा रहे तो मैं उनको उनके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा और कुछ दो तीन डाउट है तो मैनुअली मैं उनको रिप्लाई कर दूंगा आपको, ठीक है। तो गाइज़ मेरे एफर्ट्स आपको कैसे लगे आप ज़रूर बताएं और वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताएं। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आगे आप शेयर कर सकते हैं, लोगों को फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो guys meet you in my next video, till then good bye and take care.